Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान का भूगोल के अंदर सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक माना जाता है, वो है राजस्थान की प्रमुख सिंचाई परियोजनाएं एवं जल संरक्षण तकनीक। दोस्तों, इस टॉपिक से संबंधित आज मैं आपके लिए टॉप 100 प्रश्न लेकर आया हूं। एकदम नए प्रश्न हैं और 2021 तक विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को इसमें शामिल किया गया है। दोस्तों, हर परीक्षा के अंदर दो प्रश्न है, वो आपको सिंचाई परियोजनाओं से एवं जल संरक्षण तकनीकों से संबंधित आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप वो प्रश्न सही करना चाहते हैं तो दोस्तों इन प्रश्नों को ध्यान से देखना, और अगर आपने Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और अगर आपने पिछली जो क्लासें हैं वो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको फोल्डर मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछली क्लासें हैं वो जरूर देखिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पहला प्रश्न है, सिंचाई के उद्देश्य से प्राकृतिक जल बहाव की दिशा को परिवर्तित करने के लिए बनाए गए बांध कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइए। सिंचाई के उद्देश्य से प्राकृतिक जल बहाव की दिशा को परिवर्तित करने के लिए बनाए गए बांध को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको बोलते हैं बैराज। क्या बोलते हैं? बैराज। तो इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, जैसे कोटा बैराज नाम तो सुना ही होगा, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किसी नदी द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था को कहा जाता है। किसी नदी द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा अपवाह तंत्र कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? अपवाह तंत्र। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, अपवाह तंत्र। तीन नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, यहां पर समस सागर तालाब और फतेह सागर झीलें कहां स्थित है? बताइए। समस सागर तालाब और फतेह सागर झीलें हैं वो कहां पर स्थित है? फतेह सागर का नाम सुनते ही आपको पता चल गया होगा राइट आंसर क्या होगा इसका, वो है दोस्तों अपना इसमें देखिए एक फतेह सागर है वो कहां पर है? उदयपुर में है। लेकिन यहां पे देखिए फतेह सागर दूसरा है और यहां पे समस सागर तालाब है वो अलग है। ठीक है, और ये दोनों दोस्तों कहां पर है? ये दोनों झुंझुनू में है। यहां पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, छोटी नदियां जो अपना जल आगे ले जाकर बड़ी नदियों में उड़ेलती है कहलाती है। छोटी नदियां जो अपना जल आगे ले जाकर बड़ी नदियों में उड़ेलती है कहलाती है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है सहायक नदियां कहलाती है। क्या कहलाती है? सहायक नदियां। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। पांच नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, दो अपवाह क्षेत्रों के मध्य की उच्च भूमि जो वर्षा जल को विभिन्न दिशाओं में परिवर्तित करती है कहलाती है।
दो अपवाह क्षेत्रों के मध्य की उच्च भूमि जो वर्षा जल को विभिन्न दिशाओं में परिवर्तित करती है कहलाती है। तो दोस्तों क्या कहलाती है? राइट आंसर हो जाएगा वो है जल विभाजक रेखा कहलाती है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, जल विभाजक रेखा। आगे देखिए सिक्स नंबर का प्रश्न है, जल परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा है? जल परियोजनाओं को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो कहा है दोस्तों किसने? तो ये कहा है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा है दोस्तों आधुनिक भारत का मंदिर किसको? जल परियोजनाओं को कहा है। तो इसमें right answer B number option बिल्कुल सही। सात नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, तालाबों से राजस्थान में कितने प्रतिशत सिंचाई सुविधाएं प्राप्त है बताइए। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि राजस्थान में कुएं एवं नलकूपों से लगभग छियासठ प्रतिशत सिंचाई होती है, कुएं एवं नलकूपों से। अगर मैं बात करूं दोस्तों नहरों से, तो नहरों से तैंतीस प्रतिशत सिंचाई होती है, ठीक है, तैंतीस प्रतिशत सिंचाई होती है नहरों से। और तालाबों से कितनी होती है? तो दोस्तों लगभग आप एक प्रतिशत बोल सकते हैं, और अगर एक प्रतिशत ऑप्शन में नहीं दे रखा है तो आपको जीरो पॉइंट सात प्रतिशत करना है। जीरो पॉइंट सात प्रतिशत सिंचाई होती है तालाबों से। यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, पन्नालाल शाह का तालाब अथवा शाह तालाब कहाँ स्थित है? कहाँ पर स्थित है ये? तो ये स्थित है दोस्तों कहाँ पर? तो ये झुंझुनू में स्थित है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, झुंझुनू में है। आगे देखिए, गंग नहर कौन सी नदी से निकलती है? बताइए, गंग नहर कौन सी नदी से निकलती है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अपना इसमें सतलज नदी से निकलती है ये गंग नहर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आर एस प्री में ये प्रश्न पूछा गया था, इसका right answer B number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, रानी जी की बावड़ी कहाँ स्थित है? रानी जी की बावड़ी कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ये बूंदी में स्थित है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पे देखिए ग्यारह नंबर का प्रश्न है, सुमेलित कीजिए, आर एस प्री में ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। देखिए एक तरफ लिफ्ट परियोजना है, दूसरी तरफ पानी के आपूर्ति के जिले हैं, यानी कि पीने के पानी की आपूर्ति कौन से जिलों में होती है। यहाँ पर देखिए दोस्तों सीधा सा मैं आपको बता दूं कि देखिए कंवरसेन लिफ्ट नहर परियोजना है, इससे कौन सा जिला पानी पीता है या पानी उपलब्ध होता है इस लिफ्ट नहर से? इस प्रश्न का देखिए इसमें कंवरसेन लिफ्ट नहर से दोस्तों बीकानेर जिले को पानी मिलता है, ठीक है। गंदेली साहबा लिफ्ट परियोजना, इससे दोस्तों देखिए चूरू जिला है वो पानी पीता है। और राजीव गांधी लिफ्ट नहर से दोस्तों कौन सा जिला पानी पीता है? जोधपुर पीता है। और गजनेर लिफ्ट नहर से दोस्तों नागौर जिला पानी पीता है, ठीक है। यहाँ पर ये इन इन जिलों को पानी की आपूर्ति की जाती है इन लिफ्ट नहर परियोजनाओं से। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा चार तीन दो एक, यानी कि अपना इसमें आ, देखिए चार तीन दो एक, अपना इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, चार तीन दो एक, ठीक है। आगे देखिए इसमें बारह नंबर का प्रश्न है, राजस्थान के किस भाग में तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई होती है? बताइए किस भाग में तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई होती है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों दक्षिण पूर्वी भाग में। दक्षिण पूर्वी भाग में तालाबों से सिंचाई सर्वाधिक होती है और खासकर भीलवाड़ा क्षेत्र में, भीलवाड़ा जिले के जो क्षेत्र है आसपास का, वहां पर तालाबों से अधिक सिंचाई होती है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए निम्न में से कौन सा जोड़ा सुमेलित नहीं है? तो कौन सा जोड़ा है वो इसमें सुमेलित नहीं है? आर एस प्री में पूछा गया प्रश्न है। देखिए बैथली सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? बारह में, बिल्कुल सही है। चाकन सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? बूंदी में, ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पे देखिए बांडी सेंदड़ा सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? तो ये जालोर में है, बिल्कुल सही है। सूखली सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? ये पाली यहाँ पर गलत दे रखा है। सूखली सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? तो ये सिरोही जिले में है दोस्तों। कहाँ पर है? सिरोही जिले में। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन है वो इसमें सत्य नहीं है, वो यहाँ पर अपने को बताना है। देखिए कुएं एवं नलकूप राजस्थान में सिंचाई के प्रमुख साधन है, बिल्कुल सही है। छियासठ प्रतिशत सिंचाई है वो कुएं एवं नलकूपों से होती है। गंग नहर का निर्माण कार्य 1927 में पूर्ण हुआ था, बिल्कुल सही है। 1921 में प्रारंभ हुआ था और 1927 में ये पूर्ण हुआ था, ठीक है, दोनों कथन बिल्कुल सही है। तीसरा देखिए इंदिरा गांधी नहर के जल का उपयोग सिर्फ सिंचाई के लिए होता है, ये गलत हो जाएगा दोस्तों। सिंचाई के साथ साथ पेयजल के लिए भी ये उपलब्ध होता है, ठीक है। और देखिए इसमें खड़ीन शुष्क राजस्थान में जल संरक्षण की परंपरागत विधि है, ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये कथन है, ये सत्य नहीं है, ठीक है। आगे देखिए पंद्रह नंबर का प्रश्न है, नर्मदा नहर के द्वारा कौन से जिलों में पेयजल पूर्ति होती है? बताइए नर्मदा नहर के द्वारा कौन से जिलों में पेयजल पूर्ति होगी? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कौन सा, तो वो है जालोर व बाड़मेर जिले में दोस्तों नर्मदा नहर परियोजनाओं से संबंधित, यानी कि नर्मदा नहर परियोजना से संबंधित पेयजल की आपूर्ति होती है। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। फर्स्ट ग्रेड में यह प्रश्न पूछा गया था। आगे देखिए राजस्थान में उपनिवेशन का मुख्य कार्य है। उपनिवेशन का मुख्य कार्य क्या है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भूमि आवंटन करना। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, भूमि आवंटन करना। आगे देखिए जमाई परियोजना से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला है। जमाई परियोजना से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बाड़मेर। यहाँ पर डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आर एस प्री में यह प्रश्न पूछा गया था, बाड़मेर इसका राइट आंसर।
अठारह नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, गुल्ला की बावड़ी अथवा गुलाब बावड़ी कहाँ स्थित है? गुल्ला की बावड़ी अथवा गुलाब बावड़ी कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना कहाँ पर? तो ये बूंदी में है दोस्तों, ये गुल्ला की बावड़ी या गुलाब बावड़ी, ठीक है। यहाँ पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, किस बावड़ी का आकार हेयर पिन के समान कुंडलीकार है? किस बावड़ी का आकार हेयर पिन के समान कुंडलीकार है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों गुल्ला की बावड़ी बूंदी। गुल्ला की बावड़ी बूंदी है, उसका आकार हेयर पिन के समान है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए इसमें इंदिरा गांधी नहर का निर्माण कार्य उन्नीस सौ अट्ठावन से प्रारंभ हुआ, इसका उद्गम है। इंदिरा गांधी नहर का निर्माण कार्य है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रारंभ हुआ था और इसका जो उद्गम है वो कहाँ से है? तो दोस्तों इसका उद्गम है सतलज व्यास नदी पर हरिके बैराज से दोस्तों इसका उद्गम होता है। किसका? इंदिरा गांधी नहर परियोजना का। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? चांद बावड़ी है दोस्तों सभी को पता होगा, ये तो आभानेरी दौसा में है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए यहाँ पर 22 नंबर का प्रश्न है, बीसलपुर बांध किस नदी पर है? बीसलपुर बांध सभी को पता है, राइट आंसर हो जाएगा बनास नदी पर है ये। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सेठानी जी का जोड़ा और पथराला जोड़ा कहाँ स्थित है? सेठानी जी का जोड़ा और पथराला जोड़ा कहाँ स्थित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें चूरू। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर चूरू में। चौबीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, भीलवाड़ा को रेल मार्ग द्वारा पीने का पानी कहाँ से ले जाया जा रहा है? भीलवाड़ा को रेल मार्ग द्वारा पीने का पानी कहाँ से ले जाया जा रहा है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कोटा से। तो यहाँ पर डी सॉरी सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कोटा से ले जाया जा रहा है, ठीक है। भीलवाड़ा को रेल मार्ग द्वारा पीने का पानी कहाँ से ले जाया जा रहा है? कोटा से। फर्स्ट ग्रेड में यह प्रश्न पूछा गया था, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, पीथाना जोड़ा अथवा बीजाना जोड़ा और कालरा जोड़ा कहाँ स्थित है? पीथाना जोड़ा अथवा बीजाना जोड़ा और कालरा जोड़ा कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें कहाँ पर है ये? तो ये है कोटा में, नहीं सॉरी देखिए कहाँ पर है ये? झुंझुनू, चूरू, सीकर और भरतपुर। बताइए पीथाना जोड़ा और बीजाना जोड़ा और कालरा जोड़ा कहाँ स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें ये चूरू जिले में है। कहाँ पर है? चूरू जिले में है दोस्तों ये। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही।
अगला प्रश्न है, जवाहर सागर बांध किस जिले में स्थित है? जवाहर सागर बांध कहाँ पर है? सभी को पता होगा दोस्तों, ये कोटा में है। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, फर्स्ट ग्रेड में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे देखिए गड्डीसर तालाब कहाँ स्थित है? गड्डीसर तालाब कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है दोस्तों जैसलमेर में। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, जैसलमेर। आगे देखिए, अमर सागर, गजरूप सागर, मूल सागर, जेत सागर, विजड़ासर, जोजीसर, गंगा सागर, गुलाब सागर एवं ईसरलाल का तालाब कहाँ स्थित है बताइए। ये सारी चीजें हैं वो एक ही जगह पर स्थित है, यानी कि एक ही जिले में स्थित है। कहाँ पर है ये? तो ये स्थित है दोस्तों जैसलमेर में। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, महिला बाग झालरा एवं तुंवरजी का झालरा नामक जल स्रोत कहाँ स्थित है? महिला बाग झालरा एवं तुंवरजी का झालरा नामक जल स्रोत कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जोधपुर में स्थित है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, जोधपुर में। तीस नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, तापी बावड़ी, नैणसी बावड़ी, पांचवा मसीजा की बावड़ी और बाईजी का तालाब कहाँ स्थित है? ये आपको याद रखना है दोस्तों। ये ऐसे प्रश्न हैं जो आपको अपने साथी से आगे लेकर जाते हैं, ठीक है। ये प्रश्न थोड़े से हाई लेवल के हो जाते हैं, लेकिन परीक्षा में दस प्रश्न ऐसे पूछे जाते हैं जो हाई लेवल के होते हैं और जो उनमें से दस में से दोस्तों चार या पांच सही कर देता है उसका सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको इसमें ध्यान रखनी है। तापी बावड़ी, नैणसी बावड़ी, पांचवा मसीजा की बावड़ी और बाईजी का तालाब कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों यह है जोधपुर में। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, जोधपुर में। राजस्थान में सर्वाधिक सिंचाई की जाती है, सभी को पता होना चाहिए। मैंने अभी आपको बताया था लगभग एक प्रतिशत सिंचाई है वो दोस्तों किससे होती है? तालाबों से होती है, ठीक है। यानी कि अगर एक प्रतिशत ऑप्शन में नहीं दे रखा तो जीरो पॉइंट सात प्रतिशत आपको वहां पर सौ प्रतिशत मिलेगा। कुएं एवं नलकूपों से छियासठ प्रतिशत और नहरों से लगभग तैंतीस प्रतिशत सिंचाई होती है। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सर्वाधिक सिंचाई की बात कर रहा हूं तो कुएं एवं नलकूपों से होती है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, राजस्थान में नहरों द्वारा सिंचाई सर्वाधिक कहाँ होती है? नहरों द्वारा सिंचाई सर्वाधिक कहाँ पर होती है? तो ये होती है दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में। और पश्चिमी राजस्थान में दोस्तों आपको जैसलमेर, बाड़मेर तो ऑप्शन में दिख रहा नहीं है, न आपको इसमें जोधपुर दिख रहा है, नागौर भी नहीं दिख रहा, चूरू भी नहीं दिख रहा। यहाँ पे आपको दिख रहा है दोस्तों गंगानगर, हनुमानगढ़, यही अपना क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पांचना बांध किस जिले में स्थित है? दोस्तों ये पांचना बांध है, ये पांच नदी पर स्थित है।
और वो पांच नदी कौन कौन सी है दोस्तों? भद्रावती, अटा, माची, बरखेड़ा और भैंसावर। ये पांच नदियों के संगम पर ये पांचना बांध है वो स्थित है। और ये कहां पर है? ये करौली में है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान की सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो सबसे बड़ी नदी घाटी परियोजना कौन सी है राजस्थान की? तो वो है दोस्तों चंबल परियोजना। इसमें दोस्तों चार बांध बने हुए हैं, जिसमें से एक मध्य प्रदेश में है गांधी सागर, बाकी तीन दोस्तों राजस्थान में है। ठीक है, यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, चंबल परियोजना किन किन राज्यों की परियोजना है बताइए? चंबल परियोजना है ये किन किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? राइट आंसर हो जाएगा ये राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है चंबल चंबल परियोजना। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, चंबल परियोजना पर कितने बांध निर्मित किए गए हैं दोस्तों? देखिए, नंबर एक जो गांधी सागर बांध है ये मध्य प्रदेश में है। जवाहर सागर, कोटा बैराज और राणा प्रताप सागर, ये तीन बांध राजस्थान में है। टोटल चार बांध निर्मित किए गए हैं। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। आगे देखिए, निम्न में से कौन सी परियोजना अजमेर को पेयजल उपलब्ध कराती है? अजमेर को पेयजल उपलब्ध कौन सी परियोजना करवाती है? राइट आंसर हो जाएगा बीसलपुर परियोजना। यहां पर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सरदार सरोवर बांध परियोजना से राजस्थान के कौन से जिले लाभान्वित होंगे? सरदार सरोवर परियोजना से राजस्थान के कौन से जिले लाभान्वित होंगे? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जालोर बाड़मेर। तो इसमें सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। देखिए, सोम कागदर परियोजना कहाँ स्थित है? सोम कागदर परियोजना कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है दोस्तों बताइए, सोम कागदर परियोजना। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, देखिए ये स्थित है उदयपुर में। कहां पर है? उदयपुर में स्थित है दोस्तों। तो यहां पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए सोम कमला अंबा परियोजना कहाँ स्थित है? सोम कमला अंबा परियोजना है ये दोस्तों डूंगरपुर में है। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, छापी सिंचाई परियोजना एवं चेवली परियोजना कहाँ स्थित है? छापी सिंचाई परियोजना एवं चेवली परियोजना कहाँ स्थित है? इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों झालावाड़ में है। ये कहाँ पर है? झालावाड़ में। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, झालावाड़ में है। आगे देखिए, इसमें भीम सागर सिंचाई परियोजना एवं हरिश्चंद्र सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? भीम सागर सिंचाई परियोजना एवं हरिश्चंद्र सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों झालावाड़ में। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, झालावाड़ में। ठीक है, आगे देखिए, इसमें हरिश्चंद्र सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है बताइए?
हरिश्चंद्र सिंचाई परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये काली सिंध नदी पर स्थित है दोस्तों। इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, सावन भादो परियोजना कहाँ स्थित है? सावन भादो परियोजना है ये दोस्तों कोटा में स्थित है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर कोटा में स्थित है। आगे देखिए, बेथली सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? बेथली सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा ये बारह में है दोस्तों, ये बेथली सिंचाई परियोजना। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। छियालीस नंबर प्रश्न है, चाकण सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? चाकण सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ये केशव राय पाटन बूंदी में स्थित है। केशव राय पाटन बूंदी में स्थित है चाकण सिंचाई परियोजना। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। सैंतालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, अजान बांध सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? अजान बांध सिंचाई परियोजना कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है अपना इसमें कहाँ पर है? तो ये है दोस्तों भरतपुर में है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, बिलास बांध परियोजना कहाँ स्थित है? बिलास बांध परियोजना कहाँ पर स्थित है? यह है दोस्तों बूंदी में। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न में से कौन सा बांध मिट्टी द्वारा निर्मित है? तो मिट्टी द्वारा निर्मित कौन सा बांध है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पांचना बांध। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अभी बताया था आपको कहाँ पर है, ये करौली जिले में है, पांच नदियों के संगम पर यह स्थित है। पांचना बांध कहाँ स्थित है? करौली में। बी नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, मोरेल बांध कहाँ स्थित है? मोरेल बांध दोस्तों सवाई माधोपुर में है। कहाँ पर है? सवाई माधोपुर में है ये। आगे देखिए, बांकली बांध कहाँ स्थित है? बांकली बांध, बांकली बांध है दोस्तों जालोर में। कहाँ पर है? जालोर में। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, खारी बांध कहाँ स्थित है? खारी बांध राइट आंसर हो जाएगा भीलवाड़ा में है ये खारी बांध। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। मेजा बांध भीलवाड़ा किस नदी पर स्थित है? मेजा बांध जो भीलवाड़ा में है और ये कौन सी नदी पर स्थित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कोठारी नदी पर। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर कोठारी नदी पर। आगे देखिए पचपन नंबर प्रश्न है, नारायण सागर बांध, फूल सागर बांध, लसाड़िया बांध एवं वसुंधनी बांध कहाँ स्थित है? बताइए। नारायण सागर बांध, फूल सागर बांध, लसाड़िया बांध एवं वसुंधनी बांध कहाँ स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये है कहाँ पर? ये अजमेर में है। तो इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए, बंद बारेठा बांध कहाँ स्थित है? बंद बारेठा बांध कहाँ पर स्थित है? तो ये भरतपुर में है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। यहाँ पे देखिए सत्तावन नंबर का प्रश्न है, बांकली बांध किस नदी पर स्थित है? दोस्तों ये मैंने अभी आपको बताया बांकली बांध है ये कहाँ पर है? तो ये जालोर में है और ये कौन सी नदी पर है? तो ये सुकड़ी नदी पर है दोस्तों ये। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए, तिजारा बांध कहाँ स्थित है? तिजारा बांध कहाँ पर है? तो दोस्तों ये बांध है अलवर में, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, टोडी सागर बांध कहाँ स्थित है? टोडी सागर बांध, राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों टोंक में है ये टोडी सागर बांध, ठीक है, कहाँ पर है? टोंक में। आगे देखिए, इसमें गलवा बांध कहाँ स्थित है? गलवा बांध कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ये टोंक में है गलवा बांध, ठीक है, कहाँ पर है? टोंक में है गलवा बांध। और टोडी सागर बांध कहाँ है? ये भी टोंक में है। आगे देखिए, यहाँ पे अक्कड़ बांध कहाँ स्थित है? अक्कड़ बांध कहाँ स्थित है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों ये भीलवाड़ा में है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर भीलवाड़ा में। आगे देखिए, जवाई बांध कहाँ स्थित है? जवाई बांध कहाँ पर है? तो ये पाली में है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों अपना इसमें बजाज सागर बांध कहाँ स्थित है? बजाज सागर बांध कहाँ पर स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा बांसवाड़ा में है दोस्तों ये बजाज सागर बांध। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पांचना बांध किन पांच नदियों पर स्थित है? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था पांचना बांध है ये कहाँ पर है? करौली में है और ये मिट्टी से निर्मित बांध है और ये पांच नदियों के संगम पर स्थित है। वो है भद्रावती, अटा, मोची, बरखेड़ा और भैंसावर। यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, ओराई परियोजना कहाँ स्थित है? ओराई परियोजना सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों चित्तौड़ में है ये ओराई परियोजना। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, पालीघाट चंबल लिफ्ट परियोजना किस जिले में निर्माणाधीन है? पालीघाट चंबल लिफ्ट परियोजना किस जिले में निर्माणाधीन है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा में। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर कोटा में। आगे देखिए, गरदड़ा सिंचाई परियोजना बूंदी से संबंधित नदियां हैं। गरदड़ा सिंचाई परियोजना बूंदी से संबंधित नदियां हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए मंगली डूंगरी तथा घोड़ा पछाड़ नदियां, ये गरदड़ा सिंचाई परियोजना बूंदी से संबंधित नदियां हैं, मंगली डूंगरी और घोड़ा पछाड़ नदियां, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भाखड़ा नांगल परियोजना किस नदी पर स्थित है? भाखड़ा नांगल परियोजना है ये कौन सी नदी पर स्थित है? सतलज नदी पर है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, भांगड़ा भाखड़ा नांगल परियोजना का संबंध किन राज्यों से है? भाखड़ा नांगल परियोजना का संबंध है वो किन राज्यों से है? तो पंजाब, हरियाणा, राजस्थान की यह संयुक्त परियोजना है। यहाँ पर इसमें right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, देश की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? देश की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी है? राइट आंसर हो जाएगा वो है भाखड़ा नांगल परियोजना। यहाँ पर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इकहत्तर नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है वो यहाँ पर अपने को बताना है।
दोस्तों एक तरफ बांध है, दूसरी तरफ स्थापना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, गांधी सागर बांध की स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में हुई थी, बिल्कुल सही है। कोटा बैराज बांध की स्थापना 1960 में हुई थी, यह भी बिल्कुल सही है। जवाहर सागर बांध की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, यह भी बिल्कुल सही है। राणा प्रताप सागर बांध की स्थापना दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी, ठीक है। ये उन्नीस सौ बहत्तर है, वो अपना इसमें गलत दे रखा है, और ये प्रारंभ हुआ था राणा प्रताप सागर बांध, ये हुआ था दोस्तों 1970 में, ठीक है। तो ये आपको इसमें याद रखना है। सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें माही बजाज सागर परियोजना का लोकार्पण कब व किसके द्वारा किया गया? माही बजाज सागर परियोजना का लोकार्पण कब व किसके द्वारा किया गया? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इंदिरा गांधी के द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था इसका लोकार्पण। किसका? माही बजाज सागर परियोजना का। तो इसका right answer B number option बिल्कुल सही। आगे देखिए, जालीपुरा जलोत्थान सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? जालीपुरा जलोत्थान सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कोटा से। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर कोटा से। आगे देखिए, इसमें चौहत्तर नंबर का प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना किन दो नदियों के संगम पर स्थित हरि के बांध से निकाली गई है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना किन दो नदियों के संगम पर स्थित हरि के बांध से निकाली गई है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों सतलज व्यास नदी से। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कंवरसेन लिफ्ट नहर प्रणाली से किन जिलों को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होती है? कंवरसेन लिफ्ट नहर प्रणाली से किस जिले को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बीकानेर। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें छिहत्तर नंबर का प्रश्न है, बीकानेर नहर, बीकानेर नहर किस नहर परियोजना का पूर्व नाम है? बीकानेर नहर किस नहर परियोजना का पूर्व नाम है? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों गंग नहर का। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर गंग नहर का। आगे देखिए, गंग नहर का उद्घाटन किसने किया था? बताइए, गंग नहर का जो उद्घाटन है वो किसने किया था? बताइए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों, ये किया था दोस्तों गवर्नर जनरल था उस समय लॉर्ड रिपन, ठीक है, उसने दोस्तों इसका उद्घाटन किया था। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए, इसमें विलास सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से? विलास सिंचाई परियोजना का संबंध है वो किस जिले से है? राइट आंसर हो जाएगा वो है बारह से। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर बारह से। आगे देखिए, इसमें देखिए पीपलदा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? पीपलदा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भीलवाड़ा से।
बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए, मैसिव कार्यक्रम का संबंध किससे होता है? मैसिव कार्यक्रम का संबंध किससे होता है? ये होता है दोस्तों सिंचाई कार्य के लिए ऋण व अनुदान से इसका संबंध होता है मैसिव कार्यक्रम का। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 81 नंबर प्रश्न इसमें देखिए, नर्मदा परियोजना से किन जिलों में पानी प्राप्त हो रहा है? नर्मदा परियोजना से किन जिलों में पानी प्राप्त हो रहा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें जालोर बाड़मेर में। जालोर बाड़मेर में दोस्तों नर्मदा परियोजना से पानी प्राप्त हो रहा है। ये राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें जवाई परियोजना से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला है। जवाई परियोजना से लाभान्वित नहीं होने वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सिरोही, उदयपुर और राजसमंद ये तीनों जवाई परियोजना से लाभान्वित हो रहे हैं। बाड़मेर है वो इससे लाभान्वित नहीं हो रहा। तो यहाँ पर इसमें ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आर एस दो हज़ार पंद्रह में ये प्रश्न पूछा गया था। आगे देखिए, वह कौन सी परियोजना है जिसमें सिंचाई केवल फुहारा सिंचाई पद्धति से ही करने का प्रावधान किया गया है? बताइए, यानी कि स्प्रिंकलर, यानी कि फुहारा सिंचाई पद्धति से ही वहां पर सिंचाई करने का प्रावधान है। तो वो कौन सी परियोजना है? वो परियोजना है दोस्तों नर्मदा नहर परियोजना से। तो इसमें right answer A number option सही उत्तर। ये देखिए, पटवारी में भी पूछा गया, प्रयोगशाला सहायक में भी पूछा गया, एलडीसी में भी पूछा गया और आरएस में भी पूछा गया। ठीक है, तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, सुमेलित करना है, ग्राम सेवक में पूछा गया था 2016 में प्रश्न। एक तरफ लिफ्ट नहर है, दूसरी तरफ लाभान्वित जिले हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए जयनारायण व्यास जो लिफ्ट नहर है, इससे कौन सा जिला लाभान्वित हो रहा है? तो दोस्तों इसमें जयनारायण व्यास से जोधपुर जैसलमेर जिला है वो लाभान्वित हो रहा है। ठीक है, चौधरी कुंभाराम से यानी कि चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर से दोस्तों हनुमानगढ़ और चूरू जिला लाभान्वित हो रहा है। पन्नालाल बारूपाल लिफ्ट नहर से दोस्तों कौन सा जिला लाभान्वित हो रहा है? तो दोस्तों बीकानेर और नागौर ये दोनों जिले लाभान्वित हो रहे हैं। और डॉक्टर करणी सिंह लिफ्ट नहर से दोस्तों जोधपुर और बीकानेर ये जिले हैं वो लाभान्वित हो रहे हैं। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीन चार एक दो, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा तीन चार एक दो, यानी कि सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसमें। पिचासी नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए, निम्न में से राजस्थान के किस जिले में अनास बांध परियोजना का निर्माण किया जाएगा? निम्न में से किस जिले यानी कि निम्न में से राजस्थान के किस जिले में अनास बांध परियोजना का लोकार्पण या निर्माण किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें बांसवाड़ा। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 2018 में पूछा गया प्रश्न है। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। सूची फर्स्ट में मुख्य सिंचाई परियोजना है और सूची सेकंड में सिंचाई सुविधाओं से लाभान्वित जिले।
एक प्रश्न तो दोस्तों आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा, ठीक है। दोस्तों देखिए इसमें सिद्धमुख परियोजना से लाभान्वित जिले कौन से हैं? तो दोस्तों हनुमानगढ़ और चूरू है, ठीक है। नर्मदा परियोजना से जालोर बाड़मेर है, जवाई परियोजना से जालोर पाली एवं जोधपुर है और जाखम परियोजनाओं से दोस्तों उदयपुर व प्रतापगढ़ है। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार एक दो तीन, चार एक दो तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इसमें निम्न जोड़ों में से कौन सा एक सही मेल नहीं खा रहा है? कौन सा एक सही मेल नहीं खा रहा है? यहाँ पर देखिए 2012 में यह प्रश्न पूछा गया है। भीम सागर परियोजना दोस्तों कहाँ पर है? तो ये झालावाड़ में है। कहाँ पर है? झालावाड़ में है, ठीक है। परवन लिफ्ट नहर परियोजना ये बारह में है, ठीक है। सावन भादो परियोजना ये कोटा में है। चोली सिंचाई परियोजना ये बूंदी में नहीं है दोस्तों, ये कहाँ पर है? तो ये झालावाड़ में है। कहाँ पर है? झालावाड़ में। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें नीचे दी गई परियोजनाओं एवं उनसे संबंधित जिले का कौन सा युग्म सही नहीं है? राजस्थान पुलिस में यह प्रश्न पूछा गया था 2018 में। देखिए यहाँ पर जाकम परियोजना प्रतापगढ़ में है, जवाई परियोजना पाली में है, कोठारी परियोजना है ये भीलवाड़ा में है। यहाँ पे काली सिंध परियोजना है ये उदयपुर गलत दे रखा है, कहाँ पर है? तो ये झालावाड़ में है दोस्तों। कहाँ पर है? झालावाड़ में है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश बिंदु निम्नलिखित में से कौन सा जिला है? राजस्थान में इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश बिंदु निम्नलिखित में से कौन सा जिला है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? इंदिरा गांधी नहर का प्रवेश बिंदु, प्रवेश बिंदु पूछा गया है दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। राइट आंसर हनुमानगढ़ हो जाएगा। तो यहाँ पर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना निम्न में से किस जिले में है? सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना कौन से जिले में है? तो ये डूंगरपुर में है। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। 2013 और उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखिए विश्व की सबसे पुरानी व विकसित नहर व्यवस्था भारत में कौन सी है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें गंग नहर परियोजना। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 2007 में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पर देखिए गलत युग्म को अपने को चुनना है। देखिए एक तरफ जल राशि है, दूसरी तरफ स्थान है। देखिए गेप सागर कहाँ पर है? डूंगरपुर में, बिल्कुल सही है। कायलाना कहाँ पर है? जोधपुर में, ये भी बिल्कुल सही है। चांद बावड़ी आभानेरी दौसा में है, ये भी बिल्कुल सही है। गड़सीसर यहाँ पे बीकानेर गलत दे रखा है, ये कहाँ पर है? ये दोस्तों जैसलमेर में है। कहाँ पर है? जैसलमेर में है। यहाँ पर इसमें right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
आगे देखिए, सुमेलित कीजिए, पटवारी प्रारंभिक परीक्षा 2016 में पूछा गया प्रश्न है। एक तरफ सिंचाई परियोजना है, दूसरी तरफ लाभान्वित जिला है। ठीक है दोस्तों, देखिए गागरीन सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? गागरीन सिंचाई परियोजना दोस्तों झालावाड़ में है। कहाँ पर है? झालावाड़ में है। तकली सिंचाई परियोजना ये दोस्तों कोटा में है, और ल्यासी सिंचाई परियोजना ये बारां में है, और चाकन सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? ये बूंदी में है। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? चार तीन दो एक इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, चार तीन दो एक, यानी कि ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए नाइन नाइन्टी फोर नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी परंपरागत जल संरक्षण जल संरक्षण की विधि नहीं है? बताइए। कॉलेज व्याख्याता 2016 में पूछा गया प्रश्न है, निम्न में से कौन सी परंपरागत जल संरक्षण की विधि नहीं है? देखिए यहाँ पे नाडी, खड़ीन, टोबा, तालाब, बताइए कौन सा होगा इस प्रश्न का राइट आंसर। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, देखिए जो तालाब है ये जल संरक्षण की विधि नहीं है। बाकी देखिए नाडी, खड़ीन और टोबा ये तीनों जल संरक्षण की क्या है, विधि है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। ठीक है, आगे देखिए गंग नहर जो सबसे पुरानी नहरों में से है का निर्माण गंगा सिंह ने करवाया था। ये दोस्तों कब करवाया था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा 1927 में इसका निर्माण कार्य पूरा हो गया था। ठीक है, राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर 2010 में ये प्रश्न है, ये पूछा गया था। ठीक है, आगे देखिए इसमें गंग नहर कौन सी नदी से निकाली गई है? राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बताइए, तो ये सतलज नदी से निकाली गई है, 2010 में पूछा गया प्रश्न है। आगे देखिए जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा विकसित मौलिक पारंपरिक वर्षा जल संचयन पद्धति का नाम है। जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा विकसित मौलिक परंपरा पारंपरिक वर्षा जल संचयन पद्धति का नाम है। सेकंड ग्रेड भर्ती परीक्षा में यह प्रश्न पूछा गया था, इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों खड़ीन। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इंदिरा गांधी नहर का निर्माण कार्य वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन से प्रारंभ हुआ और इसका उद्गम है। इंदिरा गांधी नहर का निर्माण कार्य वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन से प्रारंभ हुआ और इसका उद्गम है। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों अपना इसमें सतलुज व्यास नदी पर हरिके बैराज बांध से, ठीक है, इसका उद्गम होता है। तो इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए इंदिरा गांधी नहर परियोजना राजस्थान के किस जिले को सिंचाई और पीने का पानी प्रदान करती है? सही उत्तर हो जाएगा पश्चिमी क्षेत्र। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, पश्चिमी क्षेत्र में। आगे देखिए इसमें इंदिरा गांधी नहर परियोजनाओं से, यानी कि इंदिरा गांधी नहर परियोजना से किन जिलों को सिंचाई सुविधा सुविधा प्राप्त हो रही है? किन जिलों को सिंचाई सुविधा प्राप्त हो रही है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए बीकानेर, चूरू, गंगानगर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, इन जिलों को दोस्तों सिंचाई सुविधा प्राप्त हो रही है। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
तो दोस्तों ये मैंने आज आपको राजस्थान की प्रमुख सिंचाई परियोजना एवं जल संरक्षण तकनीक से संबंधित ये टॉप सौ प्रश्न करवाए हैं। और अगर आपने पिछली क्लासें हैं वो नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा, टॉपिक वाइज टॉप क्वेश्चन के नाम से वहाँ फोल्डर बना हुआ है, तो आप वहाँ जाकर पिछली क्लासें हैं वो जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।